मिजोरम की जनिता का जोश, जुनून और जजबा बता रहा है कि हवा का रुख साफ है मिजोरम कॉंग्रेस के साथ है मिजोरम की जनिता ने जिस घर्म जोशी के साथ, जिस भाव के साथ राहुल गांधी का स्वागत किया, पूरा देश ये देखता रहे राहुल की बस एक जलक पाने के लिए लोग घंटों इंतजार करते रहें और राहुल को देखते ही दौड कर उनके पास पहुँचने लगे कोई भावुक हो गया तो किसी के आखों में खुशी के आंसु छलक आए कोई राहुल को अपनी समस्या बताने लगा तो कोई सेलफी लेने लगा तो कोई बस राहुल के साथ खदम ताल करता रहा राहुल भी सबकी तरफ हाथ हिलाते हाथ मिलाते गले लगाते महबत शांती और भाईचारे का पैगाम लेकर आगे बढ़ते रहें लेकिन कॉंग्रेस का मिजोरम के लिए प्यार और मिजोरम में कॉंग्रेस की दीवानगी की कहानी बरसो पुरानी है 1986 में जब पूरु प्रधान मंत्री राजीव गांधी और सोनिया गांधी मिजोरम दोरे पर पहुँचे थे तब भी ठीक ऐसा ही नजारा था और आज जब राहुल मिजोरम पहुचे हैं तब भी ऐसा ही जन सैलाब और जोश देखने को मिला ये तस्वीरे गवाह हैं कि देश के बाकी राज्यों की तरह मिजोरम भी अब परिवर्तन के लिए तैयार है ये जन समुह गवाही दे रहा है कि मिजोरम में कॉंग्रेस की पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है क्योंकि मिजोरम की जनता को अब बस कॉंग्रेस पर ही वश्वास है यकीन है एतबार है